हरे कृष्णा। हम अक्सर बहुत कुछ करते हैं अपनी ज़िंदगी में क्योंकि हम उनसे खुशी पाना चाहते हैं। हम एक नई गाड़ी खरीदते हैं, हम नया घर लेते हैं, हम अच्छे कपड़े पहनते हैं, हम दोस्तों परिवार के साथ वेकेशन पर जाते हैं क्योंकि हम उन सबसे खुशी पाना चाहते हैं। पर आज हम समझने की कोशिश करेंगे कि आखिर हमें खुशी किन चीज़ों से मिलेगी। कोई नया शॉपिंग मॉल खुला है तो हम सब उसमें जाते हैं, उस नए स्टोर में जाते हैं, अच्छे अच्छे कपड़े पहनते हैं और हमें लगता है कि इन सब चीज़ों से हमें खुशी मिलेगी। फिर हम देखते हैं अगले दिन हमारी जो मित्र है या हमारा जो नेबर है उससे भी अच्छे कपड़े पहन कर आया है, तो हमें लगता है कि अरे ये जो कपड़े मेरे जो हैं अभी ये तो पुराने हो गए, मुझे अभी नए कपड़े चाहिए। तो फिर हम नई चीज़ें खरीदते रहते हैं, खरीदते रहते हैं। फिर भी हम हमें at the end of the day जब हम बैठते हैं तब हमें वो संतुष्टता नहीं मिलती, हमें वो खुशी नहीं मिलती। तो क्या उपभोक्तावाद, क्या कंज्यूमरिज्म, क्या बस खरीदते रहना, नई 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 पदार्थों को अपने जीवन में लाना, क्या वही खुशी पाने का तरीका है? क्या वही जीवन जीने का तरीका है? हमारा जो प्रतिरक्षा तंत्र है, जो इम्यून सिस्टम है, आजकल बहुत ही कमज़ोर हो गया है। इसलिए हमें काफ़ी बीमारियां पकड़ती हैं, स्पेशली आज स्पेशली कोरोना वायरस का जो ये दौर था उसके बाद हम देखते हैं कि बहुत सारे नई नई किस्म की बीमारियां, नई नई किस्म के वायरसेस आ गए हैं। तो हमें हमारा प्रतिरक्षा तंत्र जो इम्यून सिस्टम है, हमें उसे स्ट्रॉन्ग करना है। फिर हमें ये सब जो इतने वायरसेस हैं, जो इतने डिजीज़ेस हैं, वो अफेक्ट नहीं करेंगे। उसी प्रकार अगर हमारा जो जो हमारी बुद्धि है, अगर वो आध्यात्मिक जीवन में नहीं है, अगर हमारे आध्यात्मिक ज्ञान में रुचि नहीं है, अगर हमें आध्यात्मिक तरीके से अपना जीवन जीने का तरीका नहीं आता, तो फिर ये जो भौतिक जगत की जो चीज़ें हैं वो हमें आकर्षित करेगी। आकर्षित करके हमें अपने जो अट्रैक्टिव चीज़ें हैं उसमें हम फंसते ही जाएंगे, फंसते ही जाएंगे और फिर हम कैसे इन चीज़ों से निकले वो बहुत ही मुश्किल है। जैसे कि अगर हम एक समुद्र देखें तो उसकी जो लहरें हैं वो दूर से बहुत अच्छी लगती हैं, पर अगर हम उन लहरों के पास जाएं तो वो लहरें हमें अपने चंगुल में खींच लेंगी। उसी प्रकार ये जो भौतिक जग, भौतिक जगत है, बाहर से बहुत सुंदर लगता है, इसकी चकाचौंध हमें बहुत आकर्षित करती है, पर हम जितना इसमें फंसते जाएंगे, हम जितना इन सब चीज़ों में जाते जाएंगे, तो फिर इनसे निकलना बहुत ही मुश्किल होता है। अगर आध्यात्मिक जीवन आ, से जो हमें शक्ति मिलती है, जो हमें ज्ञान मिलता है, जो वैराग्य मिलता है, अगर वो हमारे साथ नहीं है, अगर वो हमारे मित्र नहीं बनते, तो फिर इस भौतिक जगत में हम फंसते ही जाते हैं।
हमें लगता है कि पाँच चीज़ें हमें जीवन में खुशी देती हैं। सबसे पहले हमें लगता है कि पैसा हमें खुशी देगा। मैं आपको एक उदाहरण देती हूँ। एक बार एक व्यक्ति का बहुत सपना था कि मैं लंदन घूमूं, तो उसे लॉटरी की एक टिकट मिली। उस टिकट से वो लंदन गया। लंदन में एक बहुत अच्छे रिजॉर्ट में उसने घर खरीदा, उस घर में रहने लगा और वहाँ के जो भी अच्छे अच्छे खान पान वगैरह सब कुछ वो बहुत मज़े ले रहा था, बहुत एंजॉय कर रहा था। और नदी के किनारे उसका उसके कमरे से एक व्यू था। पर उसी समय उसका मोबाइल बजा, उसे एक फ़ोन आया। उसे फ़ोन आया कि देश में या फिर उसके जहाँ पर वो रहता था वहाँ पर जो उसका घर था उस घर में आग लग गई। अब आप सोचिए, उनके सपनों का महल वो वहीं पर थे, जो उनके जो उनका कमरा था जहाँ पर वो रुके थे वहाँ से इतना सुंदर एक नज़ारा दिख रहा था, जो दुनिया का सबसे बेस्ट खान पान वो खा रहे थे, फिर भी वो उन फिर भी वो उस चीज़ को एंजॉय नहीं कर पा रहे थे। तो इससे हम समझ सकते हैं कि पैसे से हम सब कुछ खरीद सकते हैं, पर जो असली आनंद है, जो असली संतुष्टि है, वो पैसा हमें नहीं दे पैसा हमें नहीं दे सकती। अगर एक इंसान एक बड़े से टॉवर में रहे, एक बड़े स्काई स्क्रेपर बिल्डिंग में रहे, पर उसके आसपास उसके घर में कोई ना हो, तो अगर वो अकेला बैठा, अगर एक कबूतर भी उसके उसकी खिड़की पर आए तो उसे उस कबूतर से भी खुशी मिलेगी कि वो उस कबूतर से रिश्ता बनाएगा, उसे खाना देगा, पानी देगा, तो उससे जो रेसिप्रोकेशन मिलेगा वो उसे संतुष्टि देगी। तो इससे भी हम समझ सकते हैं कि पैसा इंसान कितना भी कमा ले, पर जो संतुष्टि है वो पैसा नहीं खरीद सकती। ब्रिटिश ब्रॉडकास्टिंग की जो नेटवर्क है बीबीसी, उन्होंने एक रिसर्च किया था कि दुनिया में ऐसा कौन सा देश है जो सबसे खुश है। तो काफ़ी उनके रिसर्च करने के बाद उनको ये नतीजे पर पहुँचे कि बांग्लादेश एक्चुअली दुनिया में सबसे सबसे जो खुश कंट्री है, जो खुश मिजाज कंट्री है। पर ये कुछ हमें समझ में नहीं आता क्योंकि अगर हम पुअरेस्ट कंट्री भी देखें उसका भी रिसर्च में बांग्लादेश का नाम आता है। तो बांग्लादेश एक पुअरेस्ट कंट्री, उसमें भी उनका नाम आता है, पर जो सबसे खुश है, जो सबसे संतुष्ट है, उनमें भी उनका नाम आता है। तो इससे भी हम समझ सकते हैं कि पैसा ज़रूरी नहीं है इंसान इंसान के खुश रहने के लिए। फिर दूसरा जो लोगों को लगता है कि जो तकनीक है, टेक्नोलॉजी है, वो हमें खुशी देगी, पर हमें इतने आजकल उदाहरण मिलते हैं कि टेक्नोलॉजी से कितना लोगों के एक तरफ लाभ भी हो रहा है, हम बहुत बहुत बड़े बड़े चीज़ें अकम्प्लिश कर रहे हैं टेक्नोलॉजी से, पर दूसरी तरफ तकनीक से हम देख रहे हैं कि कितने कितनी हानि भी हो रही है। आजकल की युवा पीढ़ी, उन पर कितना असर हो रहा है। जो लोग हैं वो आजकल एक दूसरे से बात नहीं करते क्योंकि सब अपने आईफोन, अपने स्मार्टफोन पर बिजी हैं। तो जो एक पर्सनल रिश्ता होता था लोगों का, वो आजकल नहीं होता।
जो तीसरा लोग समझते हैं कि जो हथियार हैं वो हमें सुरक्षा दे सकते हैं, पर चाहे हम कितने भी हथियार रखें अपने घर में अपने आप को सुरक्षित करने के लिए, अगर आ, कोई बम विस्फोट होगा या फिर कोई घर में आ, चोर आ जाए या फिर अगर अर्थक्वेक आ जाए, ये सब हमें बचा नहीं सकता। चौथा हमें लगता है कि ये जो भूमि है ये बस हमारी आ, बस हमारे एक्सप्लॉयटेशन के लिए है कि हम जो इसे चाहें वो कर सकते हैं। पर इसका हम देख रहे हैं कि क्योंकि मनुष्य आध्यात्मिक जीवन से नहीं जुड़ा है तो वो इस धरती को कितना नुकसान पहुंचा रहा है। ग्लोबल वार्मिंग और इतने जो हम इश्यूज देखते हैं दुनिया में, ये इसलिए हैं क्योंकि हम धरती से अपना रिश्ता, अपना कनेक्शन भूल चुके हैं। और पांचवा जो लोगों को लगता है कि खुशी हमें क्योंकि ये चीज़ें हमें खुशी देगी कि हम बस ये जो जो धरती है ये बस हमारे वेस्ट डिस्पोजल के लिए है, ताकि यानी कि हमें जैसे हम नदियों को गंदा कर सकते हैं या फिर हम किसी भी जो हमारा जो हमारी एनवायरनमेंट है हम उसका ध्यान नहीं हम उसका ध्यान नहीं रखें। तो ये पांच चीज़ें इंसान को लगता है कि ये चीज़ें शायद हमें खुशी देगी अगर हम पैसा कमा लें या फिर अगर हम इस धरती को एक्सप्लॉइट करें या फिर ये हम बस बड़ी बड़ी डिस्कवरीज करें और तकनीक के बड़े बड़े हम इन्वेंशंस करें। पर अल्टीमेटली हम जितना भी सब कुछ कर लें, हम देखते हैं कि दुनिया में कोई आ, संतुष्ट नहीं है पूरी तरीके से। थोड़ी थोड़े समय के लिए सबको खुशी मिलेगी, पर आ, जो लॉन्ग लास्टिंग, जो परमानेंट हैप्पीनेस है, जो परमानेंट खुशी है, वो कहीं ना कहीं मिसिंग है, वो कहीं ना कहीं हमें नहीं मिलती। तो ये मिसिंग लिंक को हमें जोड़ना है आध्यात्मिक जीवन आध्यात्मिक जीवन से, आध्यात्मिक ज्ञान से। जब हम शास्त्र पढ़ते हैं जैसे कि श्रीमद् भगवद गीता, श्रीमद् भागवतम, जो कि एक जो कि एक ओशन है हैप्पीनेस का, जो जो कि एक समुद्र है जिसमें हमें इतने रत्न मिलेंगे, इतने अमूल्य जीवन जीने के तत्व मिलेंगे। जब हम उन्हें अपने जीवन में लाएंगे, जब हम उन्हें समझने की कोशिश करेंगे, तब असली मायने में कोई व्यक्ति खुश रह सकता है। और वो खुशी ऐसी नहीं कि बस एक दिन या दो दिन रहेगी, पर वो खुशी ऐसी है जो हमें अपने अप, जो हमें अपने जीवन जीने का तरीका सिखाएगी, जो हमारे साथ हमेशा रहेगी और वो नित्य है, वो इटर्नल है। वो हमें ऐसा नहीं कि बस मृत्यु के बाद वो खुशी खत समाप्त हो जाएगी। वो ऐसी खुशी है जो मरने के बाद भी हमें जो हायर डेस्टिनेशन है, जो परम गति है, जो भगवान के धाम है, उस तक लेके जाएगी। तो हमें अपने जीवन में आध्यात्मिक आध्यात्मिक सेवा, आध्यात्मिक ज्ञान, उससे जो खुशी मिलती है उसे पाने की कोशिश करनी चाहिए और फिर हमारा जीवन अच्छे से हम जी पाएंगे। हरे कृष्णा।
ऐसे ही और भक्तिमय कार्यक्रमों के लिए देखिए Hare Krishna Television और इसे प्राप्त करने के लिए आप अपने केबल अथवा डीटीएच ऑपरेटर से संपर्क करें तथा और अधिक जानकारी के लिए आज ही डायल करें seven triple six eight three nine eight three nine.